गाइस आज फिर से बात करेंगे एक पावरफुल सेटअप जो कि ahuja का सेटअप होने वाला है और इस सेटअप को लेकर एक भाई ने सवाल किया है। चलिए सवाल आपको दिखाता हूं और किस टाइप सवाल किया है भाई ने आप सबको पहले बताता हूं। देखिए सवाल आप लोग देख सकते हैं और भाई ने सवाल कहा है कि ahuja का एक सेटअप होना चाहिए लेकिन इसमें कुछ चेंज होना चाहिए, जैसे कि ahuja का चार स्पीकर पाँच सौ का होना चाहिए। इसके लिए कैबिनेट जेबीएल का S R S seven two five cabinet होना चाहिए, दो पीस बेस कैबिनेट भी होना चाहिए जेबीएल की एस आर एक्स सात सौ अट्ठाईस एस इस तरह दो कैबिनेट होना चाहिए। और इसके लिए स्पीकर आपका ahuja का होना चाहिए एक हज़ार वोल्टेज का, साथ ही मिक्सर भी होना चाहिए, तीन चैनल का मिक्सर होना चाहिए और दो हज़ार बाईस का प्राइस होना चाहिए और एच एफ और प्लस नेटवर्क प्लेट जो कि ahuja का होना चाहिए। मतलब सारा चीज ahuja का ही सामान होना चाहिए सेटअप के अंदर। तो चलिए जिस तरह आप लोग सवाल करते हैं मैं उसी तरह वीडियो बनाता हूं और जैसे आप लोग देख सकते हैं कुछ दिन से आप सभी के सवाल के ऊपर ही वीडियो बना रहा हूं। अगर आपका भी इसी तरह सवाल है तो आप लोग नीचे कमेंट कर सकते हैं और मैं जल्दी से वीडियो बनाने में पूरी कोशिश करूंगा, तो आप लोग जल्दी से नीचे कमेंट कीजिए। तो चलिए इस वीडियो को तुरंत शुरू करते हैं। सबसे बात करूंगा, जैसे भाई ने कहा कि ahuja का ही स्पीकर होना चाहिए जो कि पाँच सौ का चार पीस और कैबिनेट जो कि जेबीएल का S R S seven two five वाला ये कैबिनेट होना चाहिए। तो सबसे बात करूंगा स्पीकर ahuja का। तो देखिए यह स्पीकर रहेगा जो कि एल पंद्रह एम बी पाँच सौ, यह स्पीकर पाँच सौ का होता है आरएमएस पर। एटम वाला स्पीकर होता है, सेंसिटिव आपका 97 डीबी काम करता है। इसका वॉइस बहुत अच्छा है जो कि चार इंच वॉइस के साथ ये स्पीकर आता है। और प्राइस की बात करूंगा, अप्रोक्स प्राइस जो कि दो हज़ार बाईस का प्राइस हालांकि बढ़ चुका है, लेकिन मैं आपको अप्रोक्स प्राइस बता देता हूं, आपको इतने अंदर में आपको स्पीकर मिल जाएगा, जैसे कि सात हज़ार दो सौ लेकर सात हज़ार पाँच सौ के बीच में मिल जाएगा। और किसी एरिया में इस स्पीकर प्राइस थोड़ा सा ज़्यादा चल रहा है, जैसे कि आठ हज़ार, तो आप अपने एरिया से जरूर पता कीजिए कि इस स्पीकर प्राइस इतना है या नहीं है। अगर आप लोग इस स्पीकर को लिए तो आप लोग कमेंट कीजिए, जरूर बता दीजिएगा इसका कितना प्राइस है और किस जगह से आप लोग लिए हैं। तो ये स्पीकर आपका चार पीस रहेगा और चार पीस स्पीकर अप्रोक्स मान लेते हैं जो कि तीस हज़ार अप्रोक्स मान लेते हैं चार पीस स्पीकर। और इसके लिए जो कि भाई ने कैबिनेट का जो कि जेबीएल की S R S seven two five model copy वाला मॉडल, तो ये वाला मॉडल आपका रहेगा जो कि चौदह हज़ार प्यार आपको मिल जाएगा। मैं सभी वीडियो में बता भी देता हूँ चौदह हज़ार प्यार मिल जाएगा, लेकिन उसमें कुछ चेंज होगा तो उसका भी प्राइस अलग से बैठेगा, मतलब चार्ज लगेगा। जैसे आप लोग डीप वेट जिस तरह आप लोग स्पीकर साइज को देखते हुए आप बनाएंगे उसी तरह आपका प्राइस बढ़ेगा, लेकिन ये वीडियो में प्राइस आपका चौदह हज़ार में आराम से मिल जाएगा। तो आप लोग इस तरह दो टॉप कैबिनेट ले लेना है और इन चारों स्पीकर को फिटिंग कर लेना है। चलिए बात करूंगा अब इसके साथ H F plus network plate कौन सा लगेगा। जैसे कि भाई ने कहा कि ओनली ahuja का होना चाहिए, तो देखिए ahuja की बात करूंगा, आप लोग इस वाला मॉडल को ले सकते हैं जो कि सी डी अस्सी एस, जो कि भाई ने कहा कि अस्सी वोल्टेज के एच एफ होना चाहिए, तो इसलिए इस एच एफ को लिया हूँ। ये आपका आरएमएस पर आपका अस्सी वोल्टेज का होता है, एटम वाला एच एफ होता है। और इसका वेट की बात करूंगा two point sixty seven kilo weight होता है। और इसका प्राइस की बात करूंगा, अप्रोक्स प्राइस जो कि दो हज़ार बाईस की प्राइस, ये आपका चौबीस से लेकर आपका पच्चीस सौ रुपया में आराम से मिल जाएगा एक एक पीस। आप लोग दो पीस ले लेना है।
और इतना आपको करीब पाँच हज़ार में आपको दो पीस आराम से हो जाएगा। और इसके लिए जो कि भाई ने कहा कि एच एफ बी मतलब सॉरी नेटवर्क प्लेट भी होना चाहिए, तो आहूजा का एक मैं आपको बता रहा हूँ जो कि बहुत ही अच्छा है और स्पीकर जलने का मतलब नामुमकिन जैसा हो जाएगा अगर इस क्रॉसओवर नेटवर्क को लगा लेंगे। और इसका मॉडल नंबर आपका सी वन थाउजेंड स्लैश चार सौ पचास इस तरह आपको मॉडल नंबर देखने को मिल जाएगा। और ये टू ए क्रॉसओवर होता है, आप लोग देख सकते हैं। और इसका फ्रीक्वेंसी की भी बात करूंगा, ये पच्चीस साल तक ये सपोर्ट करता है और ये आपका फोर में काम करेगा। मैं आपको कनेक्शन भी बताऊंगा, कनेक्शन के बिना आप लोग मत लीजिएगा, मैं आपको कनेक्शन अच्छी तरह से बता दूंगा ताकि आप लोग आसानी से कर सके। इसका रिस्पॉन्स भी आपको बताऊंगा, थोड़ा सा वेट कीजिए, मैं जल्दी से बता रहा हूँ। और इसका वेट की बात करूंगा, वन पॉइंट वन के जी वेट देखने को मिल जाएगा। और इसका प्राइस की बात करूंगा एक एक पीस, तो इसका प्राइस थोड़ा सा बढ़ चुका है। ये आपका 26 से लेकर आपका 2800 के बीच में आराम से मिल जाएगा एक एक पीस। तो आप लोग दो पीस ले लेना है और दो पीस की प्राइस अप्रोक्स मान लेते हैं जो कि पाँच हज़ार दो से लेकर पाँच हज़ार चार सौ के बीच में आराम से दो पीस आ जाएगा। तो आप लोग इन सभी को इस कैबिनेट में लगा लीजिएगा, जो कि स्पीकर, एच एफ, नेटवर्क प्लेट, इन सभी को इस कैबिनेट में लगा लीजिएगा। तो इस तरह आपका दो टॉप रेडी आ जाएगा। चलिए आप सबको कनेक्शन भी बताता हूँ, जैसे कि इस H F plus network plates के साथ आप लोग किस तरह कनेक्शन कर सकते हैं और इसको लगा देंगे तो आपकी स्पीकर मेरे हिसाब से 90% नहीं जलेगा, क्योंकि इसका बहुत अच्छा खासा रिस्पॉन्स करता है। चलिए आपको बताता हूँ कनेक्शन। तो देखिए इस क्रॉसओवर नेटवर्क को आप लोग फोर में कनेक्शन करना पड़ेगा एम्पलीफायर के साथ, जैसे कि इसमें आपको ऑप्शन मतलब दो वायर देखने को मिलेगा, एक रेड और ब्लैक टाइप का, इसमें आप लोग कनेक्शन कर दीजिएगा जो कि फोर में आपके एम्पलीफायर के साथ। और इसमें आपको जो कि स्पीकर आपका दो ऑप्शन देखने को मिलेगा, दो वायर, तो इसमें आप लोग दोनों एल पंद्रह में पाँच सौ स्पीकर को कनेक्शन कीजिएगा और साथ ही एक एच एफ के लिए भी आपको वायर देखने को मिलेगा, तो आप इसे एच एफ के साथ इस तरह कनेक्शन कर सकते हैं। ये नॉर्मली कनेक्शन है, आप लोग ये आना चाहिए और ये आराम से कर लेंगे मेरे हिसाब से और कर पाएंगे। तो चले ये रहा दो टॉप फिटिंग आ गया। चलिए अब बात करूंगा बेस, जो कि भाई ने कहा कि बेस कैबिनेट जेबीएल की S R X seven two eight S इस तरह मॉडल, मतलब दो बेस कैबिनेट होना चाहिए, डुअल बेस कैबिनेट है जैसा आप लोग देख सकते हैं। और इसके अंदर स्पीकर रहेगा जो कि आहूजा का एल अठारह एस डब्ल्यू हजार ये स्पीकर रहेगा, जो कि एक हजार वोल्टेज की स्पीकर होता है और अठारह इंची स्पीकर होता है। सेंसिटिव आपका 99 डीबी काम करता है। और इसका वॉइस कॉल की बात करूँ, बहुत ही अच्छा वॉइस कॉल दिया है, जो कि पाँच इंची वॉइस कॉल के साथ ही स्पीकर आता है, तो काफी अच्छा ये स्पीकर होता है। और इसका वेट की बात करूंगा उन्नीस पॉइंट टू किलो वेट होता है, तो काफी इसमें वेट भी आपको ज्यादा देखने को मिल जाता है। चलिए जान लेते हैं इस स्पीकर की प्राइस आप सभी के एरिया में कितने में मिलेगा। देखिए इसका भी प्राइस थोड़ा सा बढ़ चुका है, तो आप लोग थोड़ा सा देख लीजिएगा। ये अप्रोक्स आपका पंद्रह से सोलह हजार के बीच में आराम से एक एक स्पीकर मिल जाएगा। तो आप लोग चार इस स्पीकर लेना है मेरे हिसाब से साठ से लेकर आपको चौसठ हजार के बीच में आपको चार स्पीकर आराम से हो जाएगा, तो आप लोग ले लेना है। और कैबिनेट की बात करूंगा तो कैबिनेट आप लोग मैं बता चुका हूं, उसका प्राइस की बात करूंगा अप्रोक्स अठारह हजार प्यार आपको मिल जाएगा इस तरह।
दो बेस कैबिनेट, तो आप लोग इस स्पीकर को डाल लीजिएगा, चार स्पीकर को, ये आराम से फिटिंग आ जाएगा और इस तरह आप लोग दो बेस रेडी कर पाएंगे। चलिए बात करूंगा और इन सबको चलाने के लिए जो कि भाई ने एम्पलीफायर जो कि ओनली एक ही मेरे हिसाब से रिकमेंड किया, जो कि N lebs का एक्स फाइव इस एम्पलीफायर को रिकमेंड किया। तो चलिए देख लेते हैं क्या इस एम्पलीफायर में इन सभी को चला सकते हैं, जैसे कि दो टॉप और ये दो डुअल बेस को चला पाएगा। तो चलिए ये भी देख लेते हैं। सबसे बात करूंगा, देखिए ये एम्पलीफायर आपका एट ओम में प्रोवाइड करेगा तेरह सौ वोल्टेज पर चैनल, फोर में आपका दो हज़ार वोल्टेज पर चैनल और टू की बात करूंगा पच्चीस वोल्टेज पर चैनल ये आउटपुट प्रोवाइड करता है। और डैम्पर की बात करूंगा एक हज़ार डैम्पर प्रोवाइड करता है। तो इसमें आप लोग बेस एंड टॉप दोनों ही आराम से चला सकते हैं। चलिए मैचिंग दे लेते हैं, मतलब किस तरह चला पाएगा। सबसे पहले बात करूंगा, देखिए आपका दो टॉप बनता है इधर आपका ए, मतलब मान लेते हैं जो कि एक हज़ार अस्सी वोल्टेज एक एक टॉप, तो इस प्रकार आप लोग का बनेगा जो कि इक्कीस सौ साठ वोल्टेज बनेगा दोनों टॉप को मिलाकर। ये आपका टू में काम करेगा। अगर आप इन दो टॉप को टू में रन करना चाहते हैं इस मतलब एम्पलीफायर के साथ तो आराम से चला सकते हैं, जो कि आपका एम्पलीफायर पच्चीस वोल्टेज प्रोवाइड करता है दोनों चैनल में, तो ये काफ़ी अच्छी तरह से चला लेगा, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। और चले अब बात करूंगा दो बेस को, दो बेस आपका बनता है जो कि एक हज़ार प्लस एक हज़ार एक एक डुअल बेस बनता है, मतलब दो हज़ार वोल्टेज बनता है। तो दो हज़ार प्लस दो हज़ार ये आपका चार हज़ार वोल्टेज बनता है, दो मतलब बेस को मिलाकर। अगर आप लोग एक बेस चलाना चाहते हैं इस एम्पलीफायर में तो काफी अच्छा से चला लेगा, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा, क्योंकि एक चैनल में आपका दो टॉप चलेगा और दूसरा चैनल में आपका दो बेस चलेगा, मतलब सॉरी एक डुअल बेस चलेगा, जो कि आपका दो हज़ार वोल्टेज बनेगा बेस, और ये एम्पलीफायर आपका फोर में दे रहा है जो कि दो हज़ार वोल्टेज, तो काफी अच्छा से मैचिंग आ जाता है और ये हंड्रेड परसेंट चला लेगा, कोई भी दिक्कत नहीं आएगा। लेकिन बात रही इसमें चार बेस मतलब सॉरी चार स्पीकर आ जाता है, मतलब दो डुअल बेस के साथ, तो इसमें थोड़ा सा प्रॉब्लम आएगा, मतलब ये नहीं चला पाएगा, तो आपको दूसरा एम्पलीफायर लेना पड़ेगा। जैसे कि आप लोग एम्पलीफायर ले सकते हैं एम टी बारजोन एम्पलीफायर को भी लेकर आप लोग इन दो डुअल बेस को आराम से चला सकते हैं, फोर में रन करा सकते हैं, फिर या फिर आप लोग इस एम्पलीफायर को ही लेकर आप लोग आराम से चला सकते हैं। और टॉप के लिए आप लोग दूसरा एम्पलीफायर ले लीजिए, जैसे कि ahuja का डी एक्स ए पैंतीस जीरो दो, इस एम्पलीफायर को भी लेकर आराम से चला लेगा। इन मतलब एक एक टॉप पर चैनल आप लोग इस तरह चला सकते हैं, अच्छी तरह से चला लेता है और काफ़ी अच्छा से रिस्पॉन्स करता है। तो इस पर आप लोग दो बेस मतलब दो डुअल बेस और दो टॉप को आराम से चला लेगा इन दो एम्पलीफायर में। और इस प्रकार आप लोग सेटअप बना सकते हैं। और जैसे भाई ने कहा कि मिक्सर, तो मिक्सर आप लोग ए डी जे तीन सौ मिक्सर ले सकते हैं, जो कि डीजे मिक्सर है ahuja का। इसका प्राइस आपका अप्रोक्स आठ हज़ार सात सौ के रेंज में आराम से मिल जाएगा, तो आप लोग इससे ले सकते हैं। तो बस जिस तरह भाई ने सवाल किया था मैं उसी तरह वीडियो बना दिया हूं, और ये वीडियो आप सबको जरूर अच्छा लगा है और लाया तो वीडियो लाइक कर दीजिएगा, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और आपका इसी प्रकार कोई भी सवाल है तो आप लोग नीचे कमेंट कर।